Hello dear students, exercise nine point five का क्वेश्चन नंबर इलेवन कर रहे हैं हम। Question number one to ten हम लास्ट वीडियोज में कर चुके हैं, जिनका लिंक आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। स्टूडेंट्स, आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर प्रेस करें, जिससे कि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन में हमें क्या करना है, देखिए, find the particular solution of question eleven to fifteen. Question ग्यारह से लेकर पंद्रह तक जो भी हमारे पास differential equation है उनका हमें पर्टिकुलर सॉल्यूशन निकालना है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या है, x plus y into d y plus x minus y d x equal to zero. Given है y equal to one when x equal to one. आपको पता है नाइन पॉइंट फोर एक्सरसाइज में भी आपने पर्टिकुलर सॉल्यूशन निकाला था। कैसे हम पर्टिकुलर सॉल्यूशन निकालते हैं, पहले आप जनरल सॉल्यूशन निकालते हैं, जैसे हमने क्वेश्चन नंबर एक से लेकर दस तक में निकाला है। जनरल सॉल्यूशन के अंदर c आता है कांस्टेंट, x और y की वैल्यू उस जनरल सॉल्यूशन में हम पुट कर देंगे, वहां से हमारी कांस्टेंट की वैल्यू आ जाएगी यानी कि c की। उस c की दोबारा फिर वैल्यू उस जनरल सॉल्यूशन में पुट कर देंगे, तो जो सॉल्यूशन दोबारा आएगा वैल्यू पुट करने के बाद, तो वो हमारा पर्टिकुलर सॉल्यूशन होता है। तो देखिए, देखने से पता लग रहा है कि ये हमारी होमोजेनियस differential equation है, क्योंकि हर टर्म की डिग्री वन है। x की पावर वन तो इसकी डिग्री वन है, y की भी पावर वन है, x की भी पावर वन है, y की भी पावर वन है। तो कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, x plus y dy is equal to minus x minus y into dx. This implies dy by dx is equal to minus को मल्टीप्लाई करेंगे y minus x हो जाएगा और ये हो जाएगा x plus y। कैसे निकालते हैं solution, put y is equal to vx, differentiate with respect to x, dy by dx is equal to first function derivative second, second derivative first. ये वैल्यूज हम इक्वेशन वन में पुट कर देंगे। Put values of y and dy by dx in equation first. तो फर्स्ट में पुट किया हमने, तो ये हो गया हमारे पास v plus x dv by dx is equal to y को हमने vx put किया है, this implies v plus x dv by dx। देखिए न्यूमरेटर में x common आ रहा है और डिनोमिनेटर में भी हमारा x common आ रहा है, तो ये हमारा हो गया v minus one, x से x cut जाएगा जो कॉमन लेंगे हम वन प्लस v। तो this implies x dv by dx is equal to v minus v one plus v minus v। L C M ले लेंगे हम, एल सी एम आ गया वन प्लस v, तो ये बना v minus one minus, multiply करेंगे v और माइनस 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 हो जाएगा माइनस v square, v से v cancel, तो हमारे पास बचा minus one minus v square by one plus v। तो this implies x dv by dx is equal to minus one one plus v. Variable separable form में कन्वर्ट हो गई हमारी ये homogeneous differential equation. X dv by dx is equal to minus common ले सकते हैं, one plus v square by one plus v. तो v dv इधर है लेफ्ट में, तो v की जो टर्म कलेक्ट होंगी वो हमारी वेरिएबल को अब हम क्या करेंगे, सेपरेट, v को अलग कर लेंगे और x को अलग कर लेंगे। तो ये हो जाएगा one plus v by one plus v square dv is equal to minus dx by x. Integrating both sides, this implies one plus v by one plus v square dv is equal to minus dx by x. इसको सेपरेट कर देंगे, one plus v square dv plus v by one plus v square minus dx। बस आपका इंटीग्रेशन पार्ट अच्छा होना चाहिए, बाकी सभी क्वेश्चन सेम है। तो इसका इंटीग्रेशन कैसे निकालेंगे, नीचे डिनोमिनेटर में देखो क्या है, वन प्लस we square और इसका डेरिवेटिव बनता है टू we, तो दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, दो से डिवाइड कर देंगे हम, और इसका integration one by one plus x की स्क्वायर का होता है टेन इनवर्स एक्स, तो इसका हो जाएगा tan inverse v one by two, और इसका integration log mod one plus v square, this is equal to minus log mod x plus some constant c. V की वैल्यू पुट कर देंगे, v यहां से v क्या हो जाएगा हमारा y by x, replace करना है v को in terms of x and y, तो this implies tan inverse y by x plus one by two log mod one plus v की square, v y by x है, स्क्वायर हो जाएगा तो क्या हो जाएगा y square by x square, this is equal to minus log mod x plus some constant c. तो this implies tan inverse y by x plus one by two log, इस वन बाई टू को हम ऐसे लिख देते हैं हम log x square plus y square by x की square n log m, log m की power n one by two power में चला गया, और log x को हम इधर ले आते हैं लेफ्ट साइड में, this is equal to c. क्यों लेके आए हम log m plus log n, log m into n बनाने के लिए, इसको रब करते हैं। This implies tan inverse y by x और प्लस दोनों ही हमारे स्क्वायर रूट में, स्क्वायर रूट है पूरे का, तो ये क्या हो जाएगा लॉग, इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो क्या हो जाएगा square root of x square plus y square, और x की स्क्वायर का स्क्वायर रूट लेंगे तो क्या हो जाएगा x हो जाएगा, और plus log x log mod x this is equal to c। देखिए इसका स्क्वायर रूट है, इसका भी स्क्वायर रूट हो जाएगा, इसका भी, इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो क्या होगा एक्स स्क्वायर प्लस वाई की स्क्वायर पे स्क्वायर रूट आ गया, यानी कि पावर वन बाई टू, और x की स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कट जाएगा तो क्या बचेगा सिर्फ x बचेगा। तो tan inverse y by x plus log m into n का फॉर्मूला लगा देंगे यहाँ पे, log square root of x square plus y square log m into n this is equal to c। This implies tan inverse y by x, x से x cut जाएगा तो क्या बचेगा log square root of x square plus y square is equal to c, और इसका मतलब स्क्वायर रूट का मतलब पावर वन बाई टू। दोबारा फिर हम इसको log m की पावर n, तो x की स्क्वायर प्लस y की स्क्वायर वन बाई टू है, तो n log m बना देंगे इसको दोबारा, यानी कि one by two log x square plus y square. ये हमारा जनरल सॉल्यूशन आ गया भाई। अब हमें पर्टिकुलर सॉल्यूशन निकालना है, तो उसके लिए क्या करेंगे हम x और y की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे। Put x is equal to one, y is equal to one, तो this implies x tan inverse one हो गया ये, और one by two log one plus one log two, और this is equal to c। Tan inverse one की वैल्यू होती है पाई बाई फोर, तो pi by four plus log one by two log two is equal to c। ये वैल्यू सी की, इसको इक्वेशन नाम दे देते हैं ए, इस इक्वेशन ए में डाल देंगे value, put value of c in equation A, तो this implies tan inverse y by x plus one by two log x square plus y square pi by four plus one by two log two. ये आपका आंसर है, which is the particular solution. Question number twelve, x square into dy plus xy plus y square dx is equal to zero, given y is equal to one, x is equal to one, find the particular solution. देखने से पता लग रहा है कि x की पावर टू है तो इसकी डिग्री टू है, x into Y, x की पावर वन, y की पावर वन, तो इस इस टर्म की डिग्री टू है, इसकी भी टू है, तो हर टर्म की डिग्री सेम है। This is the homogeneous differential equation. तो सॉल्यूशन कैसे करेंगे, x square dy is equal to minus x y plus y square into d x, तो dy by d x minus x y plus y square by x square. Put y equal to vx, differentiate with respect to x, dy by dx is equal to v into one plus x dv by dx. Put this value in equation one. From equation one we get, ये वैल्यूज पुट करेंगे तो v plus x dv by dx is equal to minus x into y vx है, v square x square divide by x की स्क्वायर। अब देखिए x into x x की स्क्वायर और यहाँ पे भी x की स्क्वायर, x की स्क्वायर कॉमन आ रहा है, कैंसिल हो जाएगा वो, तो हमारे पास क्या बचेगा, माइनस अंदर बचा v, अब v plus we square, क्योंकि x की स्क्वायर आएगा वो तो क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो this implies v plus x dv by dx is equal to minus v minus v square. तो you can write x dv by dx is equal to minus v minus v square minus v. तो ये हो गया हमारे पास x dv by dx is equal to minus two v minus v square. You can take minus common, v square plus two v, variable separable form में आ गया हमारा ये। तो you can write x dv by dx is equal to, इधर v की टर्म कलेक्ट करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास dv by v square plus two v is equal to minus dx by x. Integrating both sides, इसका इंटीग्रेशन कैसे निकालेंगे, वन बाई क्वाड्रेटिक। ये जो हमारा पॉलिनोमियल है, ये जो फंक्शन है कैसा है, क्वाड्रेटिक है, तो हमने किया था, तो कैसे करेंगे, dv by exercise seven point four, जो v का कोफिशिएंट है उसका हाफ का स्क्वायर ऐड करेंगे और वही माइनस करेंगे, कंप्लीटिंग the square. v का कोफिशिएंट टू है, टू का हाफ वन, वन की स्क्वायर ऐड कर देंगे और उसी को हम माइनस कर देंगे। तो ये हमारा कन्वर्ट हो गया dv by यहां से लेकर यहां तक, ये हमारा हो गया a plus B की होल स्क्वायर, यानी कि v plus one का होल स्क्वायर और माइनस वन का स्क्वायर तो ये है ही, और this is equal to minus dx by x. यहां पे लग जाएगा formula one by x square minus a square का, और ये होता है one by two a log mod x minus a by x plus a plus some constant c। तो this implies one by two a, यहाँ पे a हमारा वन है, log mod x, x यहाँ पे v plus one है और minus one v plus one और plus one, this is equal to ये हो गया माइनस log mod x और प्लस log mod c, क्योंकि पूरा एक्सप्रेशन हमारा log में है तो कांस्टेंट c की जगह हमने क्या लिख दिया, log mod c। तो this implies one by two log ऊपर बचा v, v by v plus two और this is equal to log m by n, log m minus log n, log m by n, log m is equal to log n, तो m is equal to n होता है तो इसको वन बाई टू को ऊपर पावर ले जाते हैं, n log m, log m की पावर n बना देते हैं, v plus two की पावर वन बाई टू बन गया टोटल की power log mod c by x। दोनों तरफ log है तो this implies v by v plus two की power one by two is equal to c by x। देखिए मैंने पहले भी बताया था, अगर log mod m is equal to log mod n होता है तो m is equal to plus minus n होता है वैसे, ठीक है। तो यहां पे भी इनफैक्ट प्लस माइनस आना चाहिए, ठीक है, बट प्लस माइनस आप लगाएंगे जैसे कई बुक्स में लिखा होता है तो प्लस माइनस सी को फिर दोबारा फिर एक कांस्टेंट मान लेंगे सी वन, तो कांस्टेंट होता है इसलिए हमें प्लस माइनस माइनस लगाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ यही कंसीडर करें बस। अगर log mod m equal to log mod n है और वहां पे कोई कांस्टेंट है तो आप m equal to n लिख दें बस, माइनस का केस लेने की जरूरत नहीं है। तो this implies v की वैल्यूज पुट करेंगे, इसको रब कर देते हैं। तो this implies v की वैल्यू पुट की y by x divide by y by x plus two की स्क्वायर रूट वन बाई यानी कि one by two equal to c by x। तो this implies, देखिए नीचे एल सी एम आएगा x तो y plus two x बनेगा, नीचे एल सी एम में x होगा ऊपर भी x का कैंसिल हो जाएगा तो y by y plus two x आ जाएगा।
समझ आ गया ना? ऊपर क्या है हमारा y by x और नीचे क्या आएगा y plus two x by x आएगा, x से x cancel हो जाएगा, ठीक है। स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड्स, क्यों? क्योंकि स्क्वायर रूट कैंसिल करने के लिए squaring on both sides, squaring on both sides. जब स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर रूट से स्क्वायर कट जाएगा, तो ये आ जाएगा y by y plus two x is equal to c square by x square. तो this implies x square y is equal to c square into y plus two x. This is general solution आ गया ये हमारा। और पर्टिकुलर सोल्यूशन निकालने के लिए x की वन और y की वन वैल्यू पुट कर देंगे। Put x is equal to one और y is equal to one in equation A. तो पुट किया हमने वन की स्क्वायर इंटू वन, वन आ गया ये c square और y हमारा one, one plus two three, तो c square क्या आ गया one by three. Put value of c square, put value of c square in equation A. तो इक्वेशन ए में पुट करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा x square y is equal to one by three y plus two x, which is the required particular solution. Question number thirteen, find the particular solution x into sin square y by x minus y dx plus x dy is equal to zero. Given क्या है y is equal to pi by four when x is equal to one. देखिए जैसे कि मैंने बताया था, जहां पे भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन या एक्सपोनेंशियल फंक्शन या इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन या लॉगरिथमिक फंक्शन, इस तरह से उनके साथ y by x आता है या x by y आता है, तो it means homogeneous differential equation है वो। तो यहाँ पे sin y by x आया है, log होता या sin inverse होता या e की पावर y by x होता या e की पावर x by y होता, तो वो टाइप हमारी क्या होगी, homogeneous differential equation होगी। होमोजेनियस है, क्लियर है ये हमारे पास। Dx dy it can be written as minus x sin square y by x और माइनस y dx। तो this implies dy by dx, इस माइनस को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे, बन जाएगा y minus x sin square y by x by x। Put y equal to vx, तो this implies differentiate करेंगे dy by dx is equal to v into one plus x dv by dx। Put these values in equation first. First में पुट करेंगे, this implies dy by dx, sorry v plus x dv by dx, y को vx, vx minus x sine square y by x, it means y by x, क्योंकि y by x की फॉर्म में लिख सकते हैं तभी हम इसको v put करते हैं, यानी कि y by x v हो जाएगा और x नीचे है, तो this implies v plus x dv by dx is equal to x common आएगा तो क्या बनेगा, v minus sine square v बनेगा। X numerator में भी कॉमन आएगा, डिनोमिनेटर में भी कैंसिल हो जाएगा, v से v cancel, तो ये हो गया x dv by dx is equal to minus sine square v। बहुत ही आसान, dv by sine square v is equal to minus dx by x, variable separable, variable are separate. Integrating both sides, sine square v को जो डिनोमिनेटर में है ऊपर लेके जाएंगे, क्या बनेगा कोसेक स्क्वायर v, फिर इंटीग्रेशन लेंगे इसका हम, कोसेक स्क्वायर v का क्या होता है भाई, माइनस कॉट v, ये minus log mod x plus constant c। V की वैल्यू पुट करेंगे, v की value y by x minus cot y by x is equal to minus log, इसको इधर ले आते हैं, ये हो जाएगा हमारा plus log mod x is equal to c। ये हमारा जनरल सॉल्यूशन आ गया। अब x और y की वैल्यू पुट कर देंगे, put x equal to one और y equal to pi by four, तो x equal to one, y को पाई बाई फोर, तो ये हो गया minus cot pi by four और plus log one is equal to c, log one की वैल्यू जीरो होती है तो minus one plus zero is equal to c, तो c की वैल्यू आ गई माइनस वन। इसको इक्वेशन ए का नाम दे दिया हमने। Put c is equal to, put value of c in equation A, तो पुट किया तो minus cot y by x और plus log mod x is equal to minus one. इसको सिंप्लीफाई करना चाहिए कर सकते हैं हम, तो इसको कर सकते हैं हम सिंप्लीफाई, कॉट y को उधर ले जाओ, log mod x plus one is equal to cot y by x। One log e one होता है भाई, log mod x one को लिख सकते हैं log, यहां तक छोड़ सकते हैं, नो प्रॉब्लम, फुल मार्क्स मिलेंगे आपको। थोड़ा और सिंप्लीफाई करना चाहें तो कर सकते हैं log log e, क्योंकि log e क्या होता है one, log m into log n, तो log m into n, तो इसको लिख सकते हैं log e x, और this is equal to cot y by x. Required particular. Question number fourteen, find the particular solution dy by dx minus y by x plus cosec y by x is equal to zero. Clearly homogeneous differential equation है क्योंकि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के साथ क्या आया हुआ है, y by x आया हुआ है। तो it can be written as dy by dx is equal to y by x, इधर ये प्लस का हो गया, इधर ये हो जाएगा माइनस का। वैसे भी जो राइट हैंड साइड है dy by dx की इधर वाली, it is a function of y by x। अगर y by x का फंक्शन हो या x by y का फंक्शन हो तो वो homogeneous differential equation होती है। Put y equal to vx, तो this implies dy by dx is equal to first function derivative second, second derivative first. Put values put values of y and dy by dx in equation first. तो वैल्यूज पुट करेंगे तो वो हो जाएगा v plus x dv by dx is equal to y by x, it means y by x, y by x क्या हो जाएगा v, यानी कि y by x में लिख सकते हैं राइट हैंड साइड को, इसलिए हम y by x को v put करते हैं, यानी कि y को vx put करते हैं। तो ये हो गया v minus cosec v, और वैसे भी आप y को vx put करोगे, vx by x v बचेगा, vx by x v बचेगा, तो v से v cancel, तो this implies x dv by dx is equal to minus cosec v, और you can write dv by cosec v is equal to minus dx by x. Variable are separate, integrating both sides. अभी हम इसको you can write sin v, sin v dv is equal to minus dx by x, और sin v का क्या होता है, sin v का होता है माइनस cos v, और this is equal to minus log mod x plus c। ये हमारा v को चेंज कर देंगे, minus cos y by x is equal to minus log mod x plus c। ये हमारा जनरल सॉल्यूशन आ गया। अब हम वैल्यू पुट कर देंगे x की वन और y की zero. Put x is equal to one and y is equal to zero. इसको इक्वेशन ए का नाम दे देते हैं। तो ये हो गया minus cos zero by one zero, तो minus cos zero is equal to minus log one और प्लस सी, log one zero होता है और cos zero one minus one is equal to c, तो c की value put c is equal to minus one in equation A.
तो ये हो जाएगा हमारे पास, c की माइनस पुट करेंगे, minus cos y by x equal to minus log mod x और माइनस वन। दोनों तरफ इधर से माइनस कॉमन ले लेंगे, cos y by x equal to minus common लिया log mod x plus one, तो माइनस से माइनस कैंसिल, तो cos y by x equal to log mod x plus one। और वन को थोड़ा सिंप्लीफाई और करना चाहो, जैसे पहले लिखा था, इसको लिख सकते हैं log e, क्योंकि log e one होता है, log m into n, तो log e x हो गया ये, which is the required particular solution. Question number fifteen, two x y plus y square minus two x square into dy by dx is equal to zero, y two and x is equal to one. देखिए यहाँ पे हर टर्म की डिग्री सेम है, it is clear, it is homogeneous equation. तो सॉल्व कैसे करेंगे, माइनस टू एक्स स्क्वायर, तो this implies two x y plus y square is equal to two x square dy by dx. हमें dy by dx निकालना होता है तो इसको इधर ले आएंगे, तो dy by dx is equal to two x y plus y square by two x square. Put y equal to vx, so this implies dy by dx v into one plus x dv by dx. Put these values in equation one. From equation one we get, तो ये dy by dx क्या हो जाएगा, v plus x dv by dx two, two x y को हमने vx put किया है और प्लस v square x की square by two x square, y को हमने vx put किया है, तो this implies v plus x dv by dx is equal to x cube common आ जाएगा, नीचे भी x square बन रहा है तो ऊपर बचा हमारे पास two v plus v square by two बचा। This implies x dv by dx is equal to two v plus v square by two minus v. This implies x dv by dx is equal to two v plus v square minus two v और by two ये कैंसिल हो गया, तो क्या बचा हमारे पास x dv by dx is equal to v square by two. Variable separable करेंगे तो ये हो गया हमारे पास dv by v square is equal to x, उधर जाके one by two x dx।
One by two इधर ही रख लिया हमने, वन बाई टू एक्स, ये हो गया dv by we की square, integrating both sides, dv by v की square is equal to one by two one by x d x. तो v की पावर टू का इंटीग्रेशन क्या होता है, v की ऊपर चला जाएगा माइनस टू हो जाएगा, तो माइनस टू प्लस वन, तो माइनस v ऊपर की v की माइनस वन और नीचे माइनस वन, तो माइनस वन बाई we आ जाएगा इसका इंटीग्रेशन। और this is equal to one by two log mod x plus c. तो v की वैल्यू पुट करेंगे y by x, तो one by two log mod x plus c, तो this implies minus x by y is equal to one by two log mod x plus c. ये हमारा जनरल सोल्यूशन आ गया। अब वैल्यू पुट कर देंगे x और y की, put x is equal to one और y is equal to two in equation A. तो this implies x को वन पुट किया, y को टू, तो minus one by two, this is equal to one by two log one zero होता है, तो c की वैल्यू कितनी आ गई माइनस वन बाई टू। ये वैल्यू इक्वेशन ए में पुट कर देंगे, put c is equal to minus one by two in equation A, तो this implies minus x by y is equal to one by two log mod x और माइनस वन बाई टू। ये हमारा पर्टिकुलर सॉल्यूशन आ गया। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करना चाहो तो कर सकते हैं हम। तो this implies minus x by y is equal to two L C M आ गया log mod x minus one. यहां से y की वैल्यू निकालना चाहें इसको रब कर दें, तो this implies तो this implies minus cross multiply करेंगे minus two x is equal to y into log mod x minus one. तो this implies y is equal to minus two x by log mod x minus one और y is equal to इस माइनस को फिनिश करना चाहिए, नीचे नीचे से माइनस कॉमन ले लेंगे डिनोमिनेटर से, तो माइनस कॉमन लिया तो वन, माइनस कॉमन लिया तो वन प्लस का बन गया और log x minus का बन गया, और तो ऊपर माइनस से कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा two x by one minus log mod x, which is the particular solution.
देखिए question number sixteen, a homogeneous differential equation of the form dx by dy is equal to h of x by y can be solved by making substitution. अगर differentialequation हमारी इस टाइप की होगी तो हम क्या पुट करते हैं, y को vx put करते हैं या v को yx put करते हैं, या x को vy या x को v put करते हैं। आपको पता है कि homogeneous differentialequation हमारी दो टाइप की होती है। एक तो होती है dy by dx is equal to a function of x and y, यानी कि उसको हम राइट हैंड साइड को लिख सकते हैं a function of y by x, और दूसरी होती है dx by dy is equal to a function of x by y। अगर dx by dy की टाइप की होगी, x by y को v put करते हैं, यानी कि x by y को v put करने का मतलब है x को vy, आपको पता है, और इसमें पुट करते हैं yx, y by x को v put करते हैं, यानी कि y को vx, तो इसमें क्या पुट करते हैं हम x को vy। C is correct. Which of the following is a homogeneous differential equation? आपको बताना कौन सी homogeneous differentialequation है। फर्स्ट इक्वेशन हमारी होमोजेनियस नहीं है क्योंकि हर टर्म की डिग्री सेम नहीं है, इसकी वन, इसकी वन, इसकी वन नहीं है। यहाँ पे डिग्री दो है, इस डिग्री तीन है, होमोजेनियस नहीं है। हर टर्म की डिग्री सेम मिलेगी, इसकी भी सेम नहीं है। इस इक्वेशन के अंदर हर टर्म की डिग्री सेम है, this is the homogeneous differential equation.